हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे airport Related words. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमारा पहला वर्ड है हवाई अड्डा। हवाई अड्डा को English में Airport कहते हैं। Airport मीन्स हवाई अड्डा। हवाई अड्डा वह स्थान होता है जहां कोई भी वायु वाहन उड़ान भरते हैं और उतरते हैं। हवाई जहाज को English में एरोप्लेन और एयरप्लेन कहते हैं। एरोप्लेन और एयरप्लेन मीन्स हवाई जहाज। विमान को English में एयरक्राफ्ट कहते हैं। उधर विमान को English में हेलीकॉप्टर या चॉपर कहते हैं। हेलीकॉप्टर मीन्स उदर विमान। विमान को रखने की इमारत को English में हैंगर कहते हैं। हैंगर। विमान यात्रा या उड़ान को English में Flight कहते हैं। Flight मीन्स विमान यात्रा या उड़ान। उड़ान भरना को English में टेक ऑफ कहते हैं। टेक ऑफ मीन्स उड़ान भरना। विमान का उतरना को English में लैंड कहते हैं। लैंड मीन्स विमान का उतरना। विमान की रसोई को English में गैली कहते हैं। गैली मीन्स विमान की रसोई। विमान के शौचालय को English में लेवेटरी कहते हैं। विमान पथ को English में रनवे कहते हैं। रनवे मीन्स विमान पथ। हवाई अड्डे पर विमान के उड़ान भरने और उतरने के लिए जो पट्टी या पथ होता है उसे विमान पथ कहते हैं। हवाई अड्डे का बड़ा भवन को English में टर्मिनल कहते हैं। टर्मिनल हवाई अड्डे पर एक ऐसी इमारत है जहां हवाई सेवाएं से जुड़ी सारी सुविधाएं उपलब्ध होती है वहां, जैसे पैसेंजर चेक इन हो या टिकट काउंटर हो या जहां पैसेंजर के सामान चेक होते हैं। आगमन की सूचना देना को English में चेक इन कहते हैं। चेक इन Airport में एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत एयरलाइन हवाई जहाज के यात्रियों को उड़ान के लिए हवाई जहाज में सवार होने की मंजूरी देती है। और जहां चेक इन करवाया जाता है उस काउंटर को चेक इन काउंटर कहते हैं। आगमन को English में अराइवल कहते हैं। अराइवल मीन्स आगमन यानी किसी स्थान पर पहुंचना।
प्रस्थान या रवानगी को english में डिपार्चर कहते हैं। डिपार्चर मीन्स प्रस्थान या रवानगी। यात्री को english में पैसेंजर कहते हैं। यात्री का सामान को english में लगेज या बैगेज कहते हैं। बोर्डिंग पास या बोर्डिंग कार्ड या चेक इन के दौरान यात्रियों को मिलने वाला एक डॉक्यूमेंट्स है जो यात्रियों को उनकी उड़ान के लिए गेट नंबर, सीट का विवरण, उड़ान संख्या, प्रस्थान का समय इत्यादि सभी आवश्यक जानकारी इसमें मिलती है। पासपोर्ट को english में पासपोर्ट ही कहते हैं। ये विदेश यात्रा के लिए होता है। गलियारा दोनों सीट के बीच का जो रास्ता होता है उसे english में आइल कहते हैं। गलियारे के बगल वाली सीट को english में आइल सीट कहते हैं। खिड़की के पास वाली सीट को विंडो सीट कहते हैं। बीच वाली सीट को मिडिल सीट कहते हैं। विमान का कक्ष को english में केबिन कहते हैं। केबिन मीन्स विमान का कक्ष। सीट की पेटी को english में सीट बेल्ट कहते हैं। सीट बेल्ट बांधना को english में बकल अप या फासन कहते हैं। बकल अप या फासन मीन्स सीट बेल्ट बांधना। सीट बेल्ट खोलना को english में अनफासन कहते हैं। अनफासन मीन्स सीट बेल्ट खोलना। विमान कर्मचारी, विमान के सभी कर्मचारी को english में क्रू कहते हैं। विमान चालक को english में पायलट कहते हैं। पायलट मीन्स विमान चालक। विमान चालक विमान को ऑपरेट करते हैं। सह विमान चालक या पायलट की हेल्प करते हैं, इसे english में को पायलट कहते हैं। को पायलट मीन्स सह विमान चालक। कॉकपिट, कॉकपिट विमान का वह अगला हिस्सा है जहां विमान चालक और सह विमान चालक बैठकर विमान को चलाते हैं, यानी विमान पर नियंत्रण रखते हैं। विमान परिचारिका को english में एयर होस्टेस कहते हैं। एयर होस्टेस मीन्स विमान परिचारिका। Check in baggage, check in baggage उसे कहते हैं जो सामान आप विमान में साथ नहीं ले जा सकते और उसे Airport में आपको जमा करना पड़ता है और जैसे ही flight लैंड करती है वह सामान आपको वापस मिल जाता है, उसे चेक इन बैगेज कहते हैं।
कैबिन बैगेज। कैबिन बैगेज उस बैग को कहते हैं जिसे आप विमान में अपने साथ कैरी कर सकते हैं। और अपने साथ कैरी किए हुए सामान को विमान में आप जहां रखते हैं उसे ओवरहेड बिन कहते हैं। ओवरहेड बिन। प्रतीक्षा कक्ष। हवाई अड्डे पर जो प्रतीक्षा कक्ष होता है यात्रियों के लिए, उसे English में लाउंज कहते हैं। मोशन सिकनेस। हवाई जहाज में यात्रा के दौरान कुछ यात्रियों को तबीयत खराब होने लगती है या चक्कर आने लगता है या जी मचलाने लगता है, उसे English में मोशन सिकनेस कहते हैं। कैरोसेल या मूविंग सरफेस जो Airport पर होता है, जहां से पैसेंजर अपने लगेज को कलेक्ट करते हैं, उसे English में कैरोसेल कहते हैं। स्वचालित सीढ़ी को English में एस्केलेटर कहते हैं। सवार होना। यात्रियों का विमान में सवार होना को English में इम्बार्क या बोर्ड कहते हैं। नीचे आना या उतरना। यात्रियों का विमान से नीचे आना या उतरना को English में डिसइम्बार्क कहते हैं। हवाई किराया को English में एयरफेयर कहते हैं। एयरफेयर मीन्स हवाई किराया।